हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं RS Aggarwal जी की 9th Class Math की बुक है, एक्सरसाइज है seven B, lines and angles chapter का नाम है और इस एक्सरसाइज का अभी हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है वो देखिए, समझिए। In the adjoining figure three coplanar lines A B, C D and E F intersect at a point O. A B ये है, सी डी ये है, ई एफ ये है, ये तीनों ही कोप्लानर लाइंस है, मतलब एक ही प्लेन पर लाई करती है। जैसे यहाँ पर ये जो, अ, कागज़ है जिस पर मैंने ये किया हुआ है, तो ये एक प्लेन है, तो इसी पर तीनों एडजस्ट करती है और तीनों एक दूसरे को ओ पर काटती है, तीनों एक ही पॉइंट पर काट रही है ओ पर। और इस प्रकार से जो एंगल्स जो आपको नज़र आ रहे हैं ये एंगल्स बना रही है। अब हमें क्या करना है, एक्स वाई जेड और टी की वैल्यू पता करनी है। ठीक है, क्लियर हो रहा है? तो डायग्राम बनाना बहुत ज़रूरी है। मैंने अपनी सहूलियत के लिए एंगल वन और एंगल टू यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्क किए हैं। तो देखिए सोल्यूशन किस प्रकार से होगा। हमारे पास ये, ये टू जो है ना, ये टी के बराबर है, क्योंकि ये क्या है, एक क्रॉस बना रहा है। तो जब क्रॉस बना रहा हो तो उस केस के अंदर, ये पहले भी हमने इस्तेमाल किया था, वर्टिकल अपोजिट एंगल्स होते हैं, क्रॉस बना रहा है तो ये वाला एंगल इसके बराबर, ये वाला एंगल इसके बराबर, वर्टिकल अपोजिट एंगल्स। ठीक है, तो इसी वजह से एंगल टू और एंगल टी बराबर होगा। और ये जो, अ, बॉक्सा बना हुआ है ये नाइन्टी के लिए इस्तेमाल करते हैं, नाइन्टी डिग्री के लिए। ठीक है, तो, अ, एंगल टी बराबर में एंगल टू बराबर में नाइन्टी डिग्री, कारण वी ओ ए। टीचर कहे कि कौन सी लाइनें हैं तो वो डिस्क्राइब आप कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप चाहे तो लिख सकते हैं A B and C D intersect at O, और इन्हीं से ये दोनों एंगल्स बन रहे हैं। ठीक है, ये तो एक टी की वैल्यू सबसे पहले पता लग गई हमें। अब क्या करेंगे, अब देखिए ये लीनियर एंगल्स का इस्तेमाल करेंगे, लीनियर एंगल्स का की प्रॉपर्टी का। तो उसके लिए बिकॉज ए ओ बी एक लाइन है, A O B is a line, और फिर इसकी वजह से क्या होगा, स्पेस की कमी से की वजह से मैं आगे कर रहा हूँ, इसके आगे आप नीचे कर सकते हैं। एंगल वन ये वाला एक्स प्लस में टू, ये होगा one hundred eighty degree linear angles.
अब क्या होगा, वन की वैल्यू फिफ्टी दे ही रखी है, एक्स की वैल्यू पता नहीं है जो कि पता करनी है। टू की वैल्यू जो है वो नाइन्टी डिग्री है, ये टू है नाइन्टी, ये पता है हमें, इसकी वैल्यू नहीं पता। ये टोटल जो होगा ये वन हंड्रेड एटी डिग्री होगा, कारण इसका लीनियर Angles, इन तीनों का जोड़ वन एटी डिग्री होगा। क्लियर है? स्ट्रेट एंगल होता है ना, ये पूरा एक लाइन स्ट्रेट एंगल बनाती है, इसी वजह से मैंने वो लिख दिया कि ए ओ बी एक लाइन है। चलिए, is equal to one hundred eighty, fifty and ninety, one forty हुआ, तो फिर एक्स की वैल्यू क्या होगी, वन फोर्टी उधर जाएगा, one eighty minus one forty, forty degree ये हमें वैल्यू मिल गई। ये दूसरा पार्ट हो गया, चलिए लास्ट में लिख देंगे, ये दूसरा पार्ट हमारा हो गया। क्लियर है? अब इसके बाद देखिए जो ये वाला जो है, ये वाली और ये वाली क्रॉस बना रही है, तो ये एंगल वन एंगल जेड के बराबर होगा। ठीक है, तो चाहे तो लिख दीजिए, बाकी लिखते कोई नहीं है। टीचर अगर कहेगा अच्छे से लिखना है तो आप लिख सकते हैं कि ये वाली और ये वाली दोनों लाइनें हैं, जैसे यहाँ पे लिखा था। तो इस वजह वजह से जेड जो है वो एंगल वन के बराबर फिफ्टी डिग्री के बराबर आ गया। अब बात करते हैं वाई की, तो ये भी क्या है, वाई और एक्स दोनों बराबर है, और एक्स की वैल्यू हमने यहाँ निकाली थी, ठीक है ना। तो फिर क्या होगा, तो इसी प्रकार से क्या होगा, ई एफ और ए बी जो है एक दूसरे को ऊपर काटती है, तो वाई जो एंगल है वो एक्स के बराबर होगा, और एक्स की वैल्यू हमने निकाल दी है फ्रॉम वन यहाँ पर, ठीक है। और ई एफ और सी डी, ई एफ ये वाली हो गई और सी डी ये हो गई, दोनों एक दूसरे को काट रही है, और जेड जो है फिफ्टी के बराबर होगा। और इस प्रकार से हमारा जो ये सोल्यूशन है हो गया। एक्स की वैल्यू निकाल चुके हैं, वाई की वैल्यू है ये दोनों फोर्टी आई, जेड की वैल्यू यहाँ फिफ्टी आ गई, और टी की वैल्यू सबसे पहले हमने निकाली थी जो कि नाइन्टी आई थी। होप सो आपको अच्छे से सारा समझ में आ गया। फिर भी कोई डाउट हो तो आप क्वेश्चन कीजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। अब आपने क्या करना है, करना वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर अब तक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, और अगर कर दिया तो thank you very much. Share कीजिए अपने दोस्तों से ताकि वो भी इससे फायदा ले सके। कमेंट कीजिए अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं। बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, साथ साथ ऑल पर भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो thank you students for watching your own video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करेंगे नेक्स्ट कोई solution. Always have a great time, bye.